प्रदेश भर में हो रही अगोशित बिजली कटोती सहित बिलो में आ रही गरवडियों को लेकर प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष पूर मुख्रमंत्री कमनलाग के अहवान पर आज प्रदेश सहित रीवा में कांग्रेस पार्टी ने बिजली वाग कार्याले के ब बिलो में लगातार हो रही गड़वडियों को सुधार के लिए पूर में संबंदित भवाग के जिम्मेदारत कारीयों को ग्यापन पत्र सौपा गया था लेकिन वेवस्था नहीं सुधरी जिसके बाद आज प्रदेश पार्टी कारेले से मिले निर्देश के बाद जिले और प्लाक स्तर पर धर्ना प्रदर्सन किया रहा है महा महीं राजिपाल के नाम ज्यापन भी सोपा जाएगा जिला कांग्रेस कमिट्री द्वारा कारिपाल नियंत्री शहर संबाग कार्याले के सामने आज धर्ना प्रदर्सन दिया गया इस दोरान अगोसित विद्दुत कारेबाजी की गई जिलाध्यक्ष ने कहा कि मनमानी अगोसित बिद्दुत कटवती जारी है ग्रामी शेत्रों में जायतर ट्रांसफार्मर जले हुए हैं इस भीशन गर्मी में लोगों का घर में अंदर रहे पाना मुश्किल हो रहा है साथ ही पानी की भी जटिल समस्या हो र प्रस्तुत है जिला कॉंग्रेस कमेटी के अध्यक्ष त्रहुगी नरायंट शुकला एवम नरेन मिश्रा विद्दुतत्कारी से प्राप जानकारी के अंश्या अनाब सनाब बिजली की जो कटोती हो रही है अगोसित जो इनकी कटोती है नियमित कटोती के अलावा और जो प्रदेश के समाने तद्यक्ष कमल नाजी का वान है आज पूरे प्रदेश में विद्धरन के अनरे जितने हैं चाहे साहर में हो चाहे गामीर इलाके में बलाग के इलाकों में हर जगे आज एक जारा बजे से कांग्रेस पार्टी के सभी सम्मानित साथी सरकार को जगाने विजली विभाग को जगाने के लिए धरने और प्रदर्शन पर दरने अंदोलन पर बैठे हुए हैं तता सभी लोग ग्यापन साओ उप रहे हैं कि कम से कम इसी है कि अपन राजपाल के नाम स जले हुए ट्रांसफार्मर बदले जाएं जिसलिए जनता को निजात मिल सके नहीं पूरी होगी तो पूरे प्रदेश में बड़ा अंदोलन चला जाया जाएगा गामीन में भी बड़ी खराब सार में भी खराब ये कहां नहीं जा सकता कि कहां जादा है कहां कम है इनके बस कुछ दूसरी करते हुए जमीन में कुछ नहीं है हम लोग भी गाओं में भी रहते हैं सार के भी लोग हैं सब लोग बैठे हैं विजली की समस्च्या सब तशीत करती हैं इस पेसे पहली तो सहर में कोई एक घोसत विद्दृत करती है नहीं जो भी है वो कहीं फालट आता उ विद्धुत कटोती भी उसको नहीं किया सकते एक अन्प्लांट टाइप में हो जाता है वो उसका कारे करने के लिए कर कहीं समय लगता है तो थोड़ा सा समय अपन को भी वितित करने क्योंकि इत्ती भारी गर में हमारा लाइन करबचारी भी वहां खड़े होके काम करता है खं सब्सक्राइब को अपने साथियों को जो ग्राम इंड शेत्र के करपने में तो उनको सुचित करवा दूंगा इसमें जाओ पुले करके हैं तो इस बार मीटर बिटिंग वी कुछ चेंज करके अपने प्रयास करते हैं कि उनके निरा करन किया जा सके बागी तो ठीक है एक निश्ची समय आजकल कोई कोई बिजली कटोदी का है नहीं सहर में तो कश नहीं है